तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं Samsung की जो ऐप है theme park app दोस्तों, उसके बारे में बताने वाला हूं दोस्तों। उसके अंदर आज क्या एक नया अपडेट आया है और कुछ नए फीचर को वहां पर ऐड कर दिया गया है दोस्तों। ये जो Samsung की जो theme park app है ये इसलिए यूज़ की जाती है, यहाँ पर आप अपने हिसाब से थीम क्रिएट कर सकते हैं, नोटिफिकेशन का पूरा एंगल चेंज कर सकते हैं और कीबोर्ड की भी थीम वहाँ पर आप बना सकते हैं, जिसके लिए मैंने पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है, इसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूंगा, चाहे तो आप देख सकते हैं दोस्तों। आज की वीडियो में बताने वाला हूँ यहाँ पर दोस्तों Samsung के थीम पार्क जो ऐप है वहाँ पर एक अपडेट आया है और वहाँ पर कुछ नए फीचर्स को ऐड कर दिया गया है दोस्तों। ये नए फीचर्स क्या हैं, कैसे उनको यूज़ करेंगे और कहां आपको मिलने वाले हैं दोस्तों, तो आज की वीडियो में ये बताने वाला हूं दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA Tech में। दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ थीम पार्क के नए अपडेट के बारे में और नए फीचर के बारे में। दोस्तों आपको सबसे पहले जाना होगा अपने मोबाइल के गैलेक्सी स्टोर में। गैलेक्सी स्टोर में जाने के बाद आप देखेंगे आपको थीम पार्क को वहाँ पर सर्च मार लेना है या फिर बोल सकते हैं आपको अपडेट वाले ऑप्शन में जाके आपको मिल जाएगा। और यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों ये नए अपडेट्स में ये नए फीचर को जोड़ा गया है। यहाँ ऊपर पहले इनहांस को कुछ मतलब इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं और कुछ यूआई को इंप्रूवमेंट किया गया है। और नीचे आपको जो तीन फीचर दिख रहे होंगे जो कि मुझे लगता है ये मिले हैं, support to import the download icon package, आप यहाँ पर आइकन को भी डाउनलोड कर पाएंगे या बोल सकते हैं आइकन के जो पैक है उसको डाउनलोड कर पाएंगे, उसके ऐप के आइकन्स को चेंज कर पाएंगे और आपको क्रिएट आइकन पैक का ऑप्शन मिलेगा। मतलब कि जो कि जो लेटेस्ट फीचर आए हैं वो है ऐप आइकन से रिलेटेड, यहाँ पर आपको नए फीचर दिए गए हैं। तो इसको कैसे यूज़ करेंगे तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले कर लेते हैं दोस्तों इसको ओपन। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे दोस्तों, यहाँ पर ओपन करने के बाद जो आप पहले कोई थीम आपने क्रिएट कर रखी है या फिर बोल सकते हैं नई थीम जो क्रिएट करना है, आप दोनों में से कोई भी ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। लाइक मैंने पहले ये वाली थीम क्रिएट कर रखी है, मैं इसी पे आ गया हूँ और यहाँ पर मैंने एडिट पे आ गया हूँ। जैसे ही मैं एडिट पे क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे आपको ऐसा एटमॉस्फेयर मिल रहा होगा। यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर जो ऐप आइकन वाला ऑप्शन दिख रहा है आपको उस पर यहाँ डबल क्लिक करके रखना है तो ये ओपन हो जाएगा दोस्तों। यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट ये आपको ऐसा दिखने वाला है जो कि डिफ़ॉल्ट में ऐसा रहता है। यहाँ पर आपको सबसे पहले क्या देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपको थ्री डॉट्स वाली लाइन जो दिख रही है ऊपर, आप उस पर क्लिक करेंगे और वहाँ पर आपको मिलेगा चेंज आई, आपको दिख रहा होगा चेंज आइकन पैक, आपको दिख रहा है दोस्तों। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको दिख रहा होगा चेंज आइकन पैक। मैं आपको थोड़ा बिजी कवर करके दिखा देता हूँ दोस्तों। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये ऊपर की तरफ आपको यहाँ पर दिख रहा है चेंज आइकन पैक, तो आपको उस पर क्लिक कर लेना है सबसे ऊपर वाले पे। जैसे ही वहाँ पर ऊपर क्लिक करेंगे तो जो भी आपने अपनी ऐप में या बोल सकते हैं ऐप आइकन डाउनलोड करके रखे होंगे जो कि आपके Samsung के मोबाइल में हुए थीम्स में जाके, तो वो आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। बाय डिफ़ॉल्ट होता है थीम पार्क आइकन यहाँ पर मिलेगा, डिफ़ॉल्ट में ये वाले होते हैं और ये मैंने दो डाउनलोड कर रखे हैं, आपको दिख रहे होंगे ये मैंने दो ऐप आइकन डाउनलोड कर रखे हैं। जैसे ही मैं इन पर क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे ये अप्लाई हो जाएगा और मैं बाहर आ गया तो ये अप्लाई होकर आप इन पैक का यूज़ कर सकते हैं, बोल सकते हैं ये वाले आइकन आप यूज़ कर सकते हैं अपनी थीम में ईजीली, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। बट अगर आप चाहते हैं कि इसको आप मॉडिफाई कर लें या सोच सकते हैं या कुछ और चेंज कर लें तो आपको वापस यहाँ थ्री डॉट्स में जाना है, चेंज आई आइकन पैक में ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आप जाएंगे अगर डाउनलोड पे प्लस पे तो आप यहाँ से और भी डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप टॉप में चले जाएंगे तो आपको बहुत सारे यहाँ पर ऐप आइकन्स मिल जाएंगे। आपको सिंपली क्या करना है, अगर किसी ऐप आइकन को आपको वहाँ ले जाना है, आपको सिंपली उस पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद आपको यहाँ नीचे डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा वेट दीजिएगा, ये डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद ये आपको वहाँ पर ही डायरेक्ट मिल जाएगी और वहाँ से आप इसको अप्लाई कर पाएंगे अपनी थीम में। तो आप देख सकते हैं दोस्तों ये डाउनलोड हो गया, आई स्टाइल वाला मैंने डाउनलोड करा है। सिंपली आपको उस पर क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे तो ये वापस बाय डिफ़ॉल्ट ईजिली एक्टिवेट हो गया है। तो ये तो हो गया दोस्तों सबसे पहला ऑप्शन कि आप कैसे यहाँ पर चेंज पैक कर सकते हैं, आइकन का पैक चेंज कर सकते हैं दोस्तों। उसके बाद जो दूसरा जो मुझे लगता है कि जो चेंजेस आए हैं उसके लिए वापस मैं यहाँ पर आपको ले जाता हूँ थीम पार्क वाले आइकन पे। यहाँ पर दोस्तों आपको एक नया ऑप्शन दे दिया गया है जो मुझे लगता है कि पहले था या नहीं था मुझे ध्यान नहीं है, बट मुझे लगता है कि इस अपडेट के बाद आपको यहाँ पर आइकन कलर का दे दिया गया है, जो कि उन्होंने बोला है कि आप यहाँ पर आइकन शेप्स को अपने हिसाब से मॉडिफाई कर सकते हैं। लाइक आपको यहाँ पर एक कलर ये वाला मिल जाएगा और उसके बाद आप यहाँ से कोई दूसरा कलर भी मॉडिफाई करके इसको लगा सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर कोई भी अपना जो भी कलर आपको लगाना है ऐसे करके उसको मॉडिफाई करके आप यहाँ पर अपना ऐप आइकन या बोल सकते हैं ऐप यहाँ पर शेप को मैं डिज़ाइन कर सकते हैं दोस्तों। ये आपको यहाँ पर फीचर दिया गया और अपने हिसाब से उसको क्रिएट पैक कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर अपडेट्स में आपको दिया गया है ये थीम पार्क्स के नए अपडेट में। तो आप यहाँ से इसको क्रिएट करके अपने थीम्स में इसका यूज़ कर पाएंगे, या फिर अगर आपको कोई ऐप आइकन अलग से डाउनलोड करना है जो कि मैंने आपको बताया, डाउनलोड पैकेज में जाके आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके अपनी थीम में यूज़ कर पाएंगे। तो ये दोस्तों यही था लेटेस्ट अपडेट जो कि मैंने आपको बताया। उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक जरूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं दोस्तों, मैं डेफिनेटली उस पर रिप्लाई करूंगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।